नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने lava agni के फ़ोन में डिस्प्ले fingerprint lock कैसे लगाएंगे। आप इस पूरे डिस्प्ले में कहीं भी आप लोग डिस्प्ले fingerprint lock लगा सकते हैं। डिस्प्ले fingerprint lock लगा के अपने फ़ोन को जो अनलॉक कर सकते हैं, आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी अनलॉक नहीं कर सकता। लेकिन जो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ सेम ट्रिक आपको यूज़ करनी है, इसलिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी पासवर्ड पैटर्न लगा उसको हटा दीजिए। इसके बाद प्ले स्टोर को ओपन करिए। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद यही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा। इस एप्लीकेशन की मदद से हम लोग डिस्प्ले fingerprint lock लगाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, चलिए इसको डाउनलोड हमने कर लिया। अब यहाँ आप देख सकते हैं एक मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं। लेकिन ध्यान रहे, डाउनलोड करने से पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना है, तभी आपको डाउनलोड करना है। हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे वॉलपेपर का ऑप्शन है, वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अनेबल परमिशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। तो इसको हमें परमिशन देनी है, तो चलिए परमिशन दे देते हैं। यहाँ पे ऑटोमेटिक कुछ एप्लीकेशन दिखाई देंगे जिनको परमिशन मिली हुई है, तो आप लोगों को नीचे आना है। यहाँ पे टच लॉक स्क्रीन को परमिशन नहीं मिली है तो इसको आप यहाँ से ऑन कर दीजिए, इसको भी परमिशन मिल जाती है। फिर से आपको वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर से आपको टच लॉक स्क्रीन को यहाँ पे परमिशन दे देनी है। इस पर क्लिक करके अलाउ कर दीजिए, परमिशन दे देते हैं। इसके बाद फिर से आपको वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस तरीके से आपको इंटरफेस दिखाई देगा, अलाउ पर क्लिक करके परमिशन दे देनी है। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, कुछ यहाँ पे वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों हम यहाँ पे वॉलपेपर को डाउनलोड नहीं करेंगे, ना ही इसको अप्लाई करेंगे। हम अपने फ़ोन में डिस्प्ले fingerprint lock लगाएंगे इस एप्लीकेशन की मदद से। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप लोगों को किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद इस पूरे डिस्प्ले में किसी भी एक स्थान पर आपको चार बार क्लिक करना होगा। कहीं भी आप लोग चार बार क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं चार बार क्लिक करता हूँ। इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जहाँ पर हमने चार बार क्लिक किया है फिर से वहीं पर चार बार क्लिक करेंगे। इसके बाद फिर से नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाता है। फोर अंकों का यहाँ पे पासवर्ड आप लोग बना सकते हैं। पासवर्ड यहाँ पे इंटर करिए, दोबारा उसी पासवर्ड को इंटर करिए। इसके बाद कंफर्म कर दीजिए। इसके बाद सिलेक्ट your question का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट कीजिए। इसका आंसर आप अपने मन से कुछ भी यहाँ पे टाइप कीजिए। ये one two three four A B C D कुछ भी आप लोग टाइप कर सकते हैं। आपको याद रहना चाहिए आपने क्या टाइप किया। इसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। जिससे आप लोग सबमिट के बटन पर क्लिक कर देते हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा, जो भी आप लोगों को यहाँ पे थीम पसंद आ रही होगी, आप लोगों को उस थीम पर क्लिक करना है। यस का ऑप्शन दिखाई देगा, यस के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में है, यस के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब हमें इस एप्लीकेशन के अंदर कुछ भी नहीं करना है। फाइनली इस एप्लीकेशन को हम लोग कट करेंगे, अपने फ़ोन को लॉक करेंगे और लाइव प्रूफ आप लोगों को अनलॉक करके दिखाएंगे। आप देख सकते हैं हमने लॉक कर दिया, अनलॉक करते हैं। यहाँ पे स्विप टू ओपन वाला लॉक हमने लगाया, अपने सेटिंग से आप फिर लगा सकते हैं। जो स्विप करने के बाद आपका फ़ोन अनलॉक हो जाता है, लेकिन यहाँ पे आप जब स्विप करेंगे तो डिस्प्ले fingerprint मांगेगा।
कोई भी कहीं भी टच करेगा आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पे आपने चार बार क्लिक किया था, लगातार दो बार क्लिक करेंगे तुरंत आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। और आप अपने फ़ोन में फेस लॉक लगा लीजिए, जिससे कि जब आप दो बार क्लिक करेंगे तभी आपका फ़ोन अनलॉक होगा, कोई और क्लिक करेगा तो आपका फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करिए।